नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज के इस वीडियो में मैं आपको अपना Disch Book निकाल करके एक ऐसा पोर्शन है, उसमें एक ऐसा भाग है जिसको देख करके आप ये कंफर्म होकर के बैठ सकते हैं कि हाँ आपको OROP लागू है या नहीं है। साथ ही साथ मैं अपना Disch Book भी आपको आपको दिखाऊंगा, वहां पर समझाऊंगा कि कौन सा पोर्शन आपको देखना है जिसको देखने से आप ये निश्चित हो जाएंगे कि आपको OROP लागू है या नहीं है। तो वीडियो में इससे पहले कि आगे बढ़े, मेरा आप सबसे आग्रह है दोस्तों, SainikPathshala चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, इसका हिस्सा बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Disch Book में ऐसा कौन सा पोर्शन है, कौन सा भाग है जिसको देख करके आपको कंफर्म होगा कि आपको OROP लागू है या नहीं है, यानी कि आपका जो डिस्चार्ज का कॉज जो होता है उसमें जो आर्मी रूल लिखा जाता है उसको देखने का आपको तरीका समझाता हूं। ये देखिए दोस्तों, जो मेरा आप अभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये मेरा Disch Book का वो भाग है जो जहां पर आप सब ये देखिए जिसको मैंने अंडरलाइन किया है, ये जो देख पा रहे हैं ये है मेरा डिस्चार्ज का जो है आर्मी रूल। अब यही डिसाइड करेगा दोस्तों कि मुझे OROP लागू है कि नहीं है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे मैं लेटर दिखाऊंगा जो 7 नवंबर 2015 का लेटर और 6 जून 2017 का भी एक ऐसा इंपॉर्टेंट लेटर है जो ये क्लियर करते हैं, ये तय करते हैं कि किसको किसको OROP लागू नहीं है। तो 7 नवंबर 2015 का पहले लेटर देखते हैं। चलिए ये रहा स्क्रीन पर दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, 4 नंबर पैराग्राफ में ये जो मैंने टिक लगाया है उसमें आप देख पा रहे हैं जो personnel who opt to get discharged henceforth on their own request under rule 13311B, 13314 और rule 16B of the Army Rule 1954 or equivalent Navy or Air Force rules will not be entitled to the benefits of OROP. यानी कि दोस्तों आप सबको अभी पता चल गया कि अगर ये वाला आर्मी रूल आपके Disch Book में लिखा हुआ है तो आपको OROP लागू नहीं है। अभी मैं आगे आप सबको दिखाता हूं जो 6 जून 2017 वाला लेटर, ये जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं दोस्तों, जैसे कि ये देखिए 6 जून 2017 का लेटर, उसमें जो 7 नवंबर 2015 का लेटर था उसका एक अमेंडमेंट निकाला गया। देखिए लाइन और लाइन 2 ऑफ पैरा 4, फॉर और रीड, यानी फॉर ऊपर वाला हटा करके नीचे वाले को लागू कर दिया गया, जिसमें आप देख पा रहे हैं आर्मी रूल 3 ही हैं इसमें। यानी कि दोस्तों पहले जो 2 आर्मी रूल दिखाए गए थे अभी 3 आर्मी रूल दिखाए गए हैं, जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं। उसमें जो सबसे पहला वाला आर्मी रूल आप देख पा रहे हैं 13.311 बी, ये आर्मी रूल है दोस्तों JCOs at his own request on transfer to the pension establishment, यानी कि कोई भी जेसीओ जब अपने रिक्वेस्ट पर पेंशन चला जाता है, यानी कि ये प्री मैच्योर रिटायरमेंट कहा जाएगा और इसमें OROP लागू नहीं है। और दूसरा जो आप सब देख पा रहे हैं, दूसरा आर्मी रूल 1332।
बी, यानी कि ये सेम कंडीशन वारंट ऑफिसर्स के लिए है दोस्तों। कोई भी वारंट ऑफिसर जब at his own request on transfer to the pension establishment, यानी कि अपने रिक्वेस्ट पर अगर पेंशन जाता है तो उसको OROP लागू नहीं है। और तीसरा आर्मी रूल जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं दोस्तों 13334, at his own request before fulfilling the conditions of his enrolment, ये एनसीओज एंड ओआर के लिए है दोस्तों। अगर कोई एनसीओ एंड ओआर अपने रिक्वेस्ट पर अपना टर्म्स एंड कंडीशन फुलफिल हुए बगैर ही जाता है, यानी कि यही वो प्रीमेच्योर रिटायरमेंट का आर्मी रूल है जिसके अंडर अगर आपका रिटायरमेंट हुआ है तो आपको OROP लागू नहीं है। और 16B जो है, 16B ऑफिसर्स के लिए है, retirement of an officer at his own request, यानी कि ये जो चार आर्मी रूल हैं इनके अलावा बाकी सारे आर्मी रूल वाले रिटायरीज को OROP का फायदा मिलेगा। तो दोस्तों अभी आप सब ने देखा कि लेटर जो है वो क्लियर कट बोलते हैं कि अगर ये चार आर्मी रूल आपके Disch Book में नहीं लिखे हुए हैं तो आपको OROP लागू है। तो आप अपना Disch Book निकालिए और ये वाला पोर्शन जो आप देख पा रहे हैं, जैसे कि मेरा वाला आप देख रहे हैं, ये वाला पोर्शन आप खोल करके देखिए, कहीं आपके Disch Book के अंदर ये वाला आर्मी रूल तो नहीं लिखा हुआ है। अगर ये वाला आर्मी रूल आपके Disch Book में, यानी कि आपका डिस्चार्ज का कॉज अगर ये आर्मी रूल है तो आपको जो है OROP लागू नहीं है। तो इन्हीं दो मुद्दों को आप सबके बीच पहुंचाने के लिए इस वीडियो में आया था दोस्तों। आगे और कोई जानकारीदायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।